हलो दोस्तों नमस्कार आपका स्वागत है सिंग कीचन जी यूट्यूब चैनल पे आज हम बनाने जा रहे हैं मैंगो का आइसक्रीम इसके लिए हम दूद रख दिये हैं और दूद को हम रबडी की जैसे खौला लिए हैं और इसमें हम अब डाल रहे हैं चीनी और चीनी डाल क अच्छे तरीके से हम इसको मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा और गाढ़ा बना लेंगे रबडी की जैसा धीरे धीरे चला के इसको थोड़ा गाढ़ा बनाते रहेंगे जब तक लिए गाढ़ा नहों तब तक लिए इसको थोड़ा सा आप गाढ़ा बना लीजे और फिर डा काजू बदाम घीज के डाल रहे हैं आपको जैसे इच्छाओ को आप डालिये और आप नारियल भी डाल सकते हैं पीस्ता बदाम जो भी डालिये हम बसी काजू बदाम डाल रहे हैं अब डाल की इसको मिक्स कर लेंगे देखिए हम आम धोके ले लिए हैं और इसको हम कट कर रहे हैं अब उसका उपर का जो अकार होता उसको कट कर ले रहे हैं पिर उसको कट करके कट करके उसका चाकू लगा के किनारे किनारे से गुठली को हम थोड़ा साइड से जगा बना लेंगे फिर उसका गुठली निकालेंगे चाकू के सायता से अराम से देखिए हम गुठली निकाल चुके हैं पिर दूसरे आम को हम गुठली निकालेंगे गुठली निकाल के इसका जितना गुठली में इसका जो पॉल्स है उसको हम उसमें डाल देंगे चाकू के सहता से फिर हम रबडी को चेक कर लेंगे कि बन गया है कि नहीं बन गया है फिर हम अब रबडी मेरा बन गया है हम इसको इसमें डालेंगे आम के अंदर आम के अंदर भर लेंगे तीनों आम के अंदर पूरी तरीके से भर लेंगे तीनों आम में हैं लगा देखे मेरा भर चुका हैं और इस पर झेल जो हम कट किये थे उसको impacting के जैसा लगा देंगे हम लगा चुके हैं अब हम इसको फिरिज में रख देंगे हम रात को बनाये थे तो सुबर तक हम छोड़ दिये थे देखिए मेरा ये हो चुका है और इसका हम छील का आराम से उतारेंगे बहुत काड़ा होता है दोस्तों थोड़ा सा निकालने में दिक्कत होता है तो बंद आएगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में सेर कीजिएगा थैंक यू कर देखिजगा झाल तो ।